हेलो दोस्तों मैं हूं सुधा और आज में लेकर आई हूं सेवई की रेसिपी जो की बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही टेस्टी साम यहां पर सेवई बना के रेड़ी करेंगे आशा करते हूं कि आपको आज की मेरी रेस्पी पसंद है तो मेरी रेस्पी अगर आपको के अंदर कुछ टाल देंगे जैसे कि मैं यहां पे आल्वन बादाम ले लिए और काजू ले ली उआ और किशमिश ली हूं तो पहले हम बादाम और काजू को भून लेंगे तो यहां पर गैस के फिलिम को लो कर गे इन दोनों चीजों को भूने हलका सा तो यहां पर इन ट् फिर इन्हें फटा फट निकाल लेंगे तो यह जो dry fruits है ना हलका सब भुन चुका है चलिए इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं तो इन्हें इस तरह से निकाल के हम dry fruits को भुन के ready कर लिये हैं यह देखिए इसके बाद हमें सेम इसी pen में क्या करना है यहां पर हम सेवईयों को ले लिये हैं तो यहां पर हम एक पैकेट सेवई का यूज कर रहे हैं सेवई को हम ढाल देंगे और घी में ही अच्छी तरह से भुन लेंगे तो यहां पर हम इसे अच्छी तरह से गोल्डेन ब्राउन कलर आने तक सेवईयों को हमें अच्छी तरह से भुनना है तो आप सिवईयों को भी low flame पे ही भुने, low flame पे इन्हें भी हमें भुनना है, low to medium flame कर दें, और सिवईयों को अच्छी तरह से भुन लें, और क्या करें आप अभी एक side में दूद रखतें, दूद थोड़ा कर्म हो जाएगा ना, उसके बाद हम इसके अंदर add करेंगे, तो य दूद भी हमारा गरम ही है, मैं अभी just इसे boil की, और boil करके फिर मैं इसे सिवई में डाल रही हूँ, आप चाहे तो directly दूद को भी डाल सकते, मैं एक बार इसे boil करने के बाद डाल रही हूँ, तो यहां पर सिवईयों में दूद को डालने के बाद से, अच्छी तरह से मिला अच्छी तरह से उबालना शुरू हो गया है, इन्हें थोड़ टाइम के लिए अच्छी तरह से पहले हम उबाल लेंगे, तो इस तरह से चलाते हुए, आप सिवईयों में दूद को अच्छी तरह से उबालने, तो यह देखिए, चलाते हुए और थोड़ से boil करेंगे, तो इसके अंदर इलाइची पाउडर डाल देना है, तो यहां पे हम एक चोटे चमज के करीब में इलाइची पाउडर डाल देंगे, अच्छे फ्लेवर आने के लिए, और साथ ही में हमें इसके अंदर चीनी डाल देना है, तेने मिक्स कर लेंगे, और आपको जितना मीठा पस से ये देखिए हमारी ये सूपर टेस्टी जो सिवई है ये बनके तयार है तो चलिए इसे गर्मा गरम एक कटोरी में सर्फ कर लेते हैं तो आपको आज की मेरी सिवई की रिस्पी कैसी लगी कमें बॉक्स में ज़रूर बता है रिस्पी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स फर वाचिंग